कांग्रेस छत्तीसगढ़ प्रदेश प्रभारी एवं कांग्रेस नेता सचिन पायलट ने कहा है कि आज हमारी स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक हुई। सभी 11 सीटों पर माहौल कांग्रेस के पक्ष में है। हमने जीतने योग्य सभी उम्मीदवारों की सूची बना ली है और उसी पर चर्चा भी कर रहे हैं। हमारा एकमात्र उद्देश्य लोकसभा चुनाव जीतना है। छत्तीसगढ़ में हम विधानसभा चुनाव नहीं जीत सके, लेकिन हमारे वोटों का अंतर केवल एक से डेढ़ प्रतिशत था। जो नई सरकार बनी है वह अपने वादों को पूरा करने में विफल रही है। लोग report देख रहे हैं, पिछले दस वर्षों से केंद्र सरकार हर मोर्चे पर विफल रही है। उन्होंने जमीन पर काम नहीं किया है।
इनकी अध्यक्षता में आज मीटिंग हुई। सभी जो हमारे नेता हैं उन सबसे आज खुले माहौल में चर्चा करी है और 11 की 11 सीटों के ऊपर अच्छा माहौल कांग्रेस के पक्ष में है और जो विनेबल कैंडिडेट्स हैं उनको शॉर्टलिस्ट हम लोगों ने किया है और चर्चा करी है और एक ही क्राइटेरिया है कि कैसे हम लोकसभा का चुनाव जीतें। chattisgarh में हम विधानसभा चुनाव नहीं जीत पाए थे, लेकिन हमारा जो वोट का डिफरेंस था वो एक डेढ़ परसेंट का था, बहुत ज़्यादा नहीं है। और जो नई सरकार बनी है वो अपने वादे पूरे करने में पूरी तरह फेल हो चुकी है और 10 साल की जो केंद्र की सरकार है उसकी report भी लोग देख रहे हैं, हर मोर्चे पर वो फेल हैं, एक्सेप्ट प्रोपेगेंडा, प्रचार, माहौल बनाने में धरातल पर काम नहीं किया है। तो 10 साल की report कार्ड पर लोग वोट डालेंगे उन मुद्दों पर, किसानों के, नौजवानों के, महिलाओं के। और chattisgarh वो क्षेत्र है जहाँ बहुत से आदिवासी, दलित, मध्यम वर्ग, किसान लोग रहते हैं, वो सब चाहते हैं कि कांग्रेस को हम मजबूत करें। इसलिए जो हमारी 11 सीटों पर चर्चा आज हुई है सार्थक रही है, बहुत अच्छे परिणाम आएंगे। और हम लोगों ने शॉर्टलिस्ट किए हैं जो विनेबल कैंडिडेट्स हैं और इसमें एक ही क्राइटेरिया रखा है हम लोगों ने कि कौन सीट निकाल सकता है।
अपनी सरकार की उपलब्धियों के ऊपर भी जाएंगे सर जनता में, क्योंकि पाँच साल तो आपकी सरकार थी।
बिल्कुल पांच हमारी सरकार को जो हमारी पॉलिसीज़ थी उसको लोगों ने अच्छा रिसीव किया, अच्छा मैसेज गया, लोगों ने अप्रिशिएट किया, चर्चाएं बहुत हुई। जो किसानों के लिए हम लोगों ने किया, जो वंचित वर्गों के लिए किया, वो शायद कभी पहले किसी ने नहीं किया। लेकिन अब जो नई सरकार बनी है उन्होंने जो वादे किए थे वो दूर दूर तक पूरा करने का मतलब नहीं है। वो सिर्फ अभी ढोल बजा रहे हैं, प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, प्रचार कर रहे हैं। लेकिन लोकसभा का चुनाव बहुत अच्छी तरह से लड़ेंगे और मैं मानता हूं कि बहुत बेहतर परिणाम chattisgarh. अरे मैं तो चाहता हूं कि हम सभी सीटों पर लड़कर जीतें। अंतिम निर्णय जनता के हाथ में है। हमारा ये दायित्व है as screening committee, as A I C C general secretary कि हम सबसे बात करें, समन्वय के साथ सबकी विचार सुनकर जो विनिंग कैंडिडेट होगा उसको हम अपना मैंडेट दें और हम अच्छा प्रचार कर कर चुनाव जीतेंगे, ऐसा मैं मानता हूँ।
सब पैनल बन गए हैं सभी सीटों।
Thank you.